नोशकार दोस्तों मैं डॉक्टर रूप मेरे यूट्यूब चैनल हेल्फ फ्रेंड में एक बाद फिर से आप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूँ आज से मैं एक नहा सीरीज जो है स्टार्ट करने जा रहा हूँ यूट्यूब चैनल के मैध्यम से आपके सवालों का उपर ही बेष्ट करके मैं रिपलाई को वीडियो की रूप में पेश करने के लिए जा रहा हूँ तो मुझे कुछ महिलाव ने मेरे फेस्बूक एकाउंट में ये सौल पूचा था कि हेमोगलोबिन कम होने के लक्षन क्या क्या है और अगर मेरे वीडियो आपको ज़्यारा अच्छा लगे तो ज़्यारासे जदा शेयर करना ना भूले अधिक से अधिक इसको शेयर कीजए जिससे लोग और समज जागुरू झ seventeen और आपके सवालों को आप इसी प्रिकार से मेरे Facebook प्रोफाइल में या YouTube प्रोफाइल में भी भेजते रहे हिमोगलोबिन जो है वो हमारे शरीर के एक उर्जा का बहुत बड़ा स्रोत माना जाता है आम तोर पे पुर्षो में हमोगलोबिन जो है नॉर्मल रेंज जो है वो 13.8 से लेकर के 17.2 ग्राम पर डेसी लीटर को माना जाता है महिलाओं में 12.1 से लेकर के 15 ग्राम पर डेसी लीटर तक जो है इसे नॉर्मल माना जाता है अगर हिमोगलोबिन किसके शेरी में कम हूँ, तो उसमें कमजोरी आएगा, सांस जो है लेने में कटने ही आएगा, ठकावट आएगा, कई बार हर्ट बीड जो है दिल की धड़कन बहुत फास्ट हो जाएगी, या कई बार धीमे धीमे होने लेगा, कान में आवाज गुणने सरदर्द करता रहेगा, हाथ और पैर के तलवे जो है ठंडा मैसूस हो सकता है, इसकीन का कलर थोड़ा हलका पीलापन में चेंज हो सकता है, भूग की कमी आ सकती है, हलका हलका बुखार रह सकता है, चेस्ट पेन हो सकता है, ये आमतोर पे हमोगलोबिन कम होने के पहचान है, किसी भी पेशेंट को अगर इस तरह के लक्षन है, तो बेटर है आप डॉक्टर के पास जा करके उनके दिशा निर्देश के अनुसार आप टेस्ट कराएं, और अपने हमोगलोबिन का जो इस्तिती जो है पता कीजिए, हमोगलोबिन अगर कम है, तो आपको डायेट में बनाना है, हरे मटर है, तर्मरी के हल्दी है, इन चीजों की मातर ज्यादा लीजिए, विटामिन B12 जो है एग में, मिल्क और डेरी प्रोड़क्ट्स में ज्यादा मातर में पाये जाता है, उनको आप लीजिए, मश्रूम का भी प्रयोग कर सकते हैं, आप फॉलिक एसीट के पादाम, पपया, मतलब पपीता, इसके साथ साथ कॉली फ्लावर ले सकते हैं, हिमोगलोविन बढ़ाने के लिए खजूर, अंगूर, वाटर मेलन, जिसे हम तर्बूच कहते हैं, पोम ग्रेनेट, जिसे हम आनार के नाम से इंदी में जानते हैं, स्ट्रॉवेरी, इन चीज को भी जदा मत्रम ले सकते हैं, अपल को भी ले सकते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ, अगर आप इन चीजों को डायेट में इंक्रूट करेंगे, तो नेचूरली भी आपका हमोगलोविन हमेशा मेंटेंड रहेगा, फिर भी किसी कारण बश्च, अगर हमोगलोविन डाउन हो चेक कराते ही हमोगलोविन का स्थितिक कितना बना हुआ है, तो मैं उम्मीद करता हूँ, मेरी दीगे जानकर यह आपको काफियत तक हेलपूल रहेगा, इसी प्रकार से कल मैं एक और सवाल का रिप्लाई आपके सामने रखूंगा, मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे च